नमस्कार दोस्तों, मैं अनूप आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि वो कौन सी मेडिसिन है, वो कौन सी safe medicine है जिसका इस्तेमाल pregnancy में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। जैसे आपको मालूम होगा कि pregnancy होता है तो उसमें कुछ बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, तो उस समय में सभी मेडिसिन का आप इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। बहुत सारे मेडिसिन ऐसे होते हैं जो कि pregnancy में कंट्राइंडिकेटेड होते हैं, जिनका इस्तेमाल pregnancy में नहीं करना चाहिए। शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं कि यहाँ पे किस किस मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए pregnancy में। तो जैसे मानिए कि अगर आपको फीवर है या फिर बॉडी में पेन है या इसके अलावा बैक में पेन है तो आपको कौन सी मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। तो यहाँ पे आपको इस्तेमाल यूज़ करना चाहिए एंटीपायरेटिक और एनाल्जेसिक मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। तो एंटीपायरेटिक और एनाल्जेसिक जो मेडिसिन है वो है, यहाँ पे आपको पैरासीटामल का ही यूज़ करना है। pregnancy में आपको पैरासीटामल ही यूज़ करना है, जिसमें आपको कालपोल के नाम से मिल जाएगी, डोलो के नाम से, पैरासिप, पी पाँच सौ, इन सारे नाम से आपको ईजिली मार्केट में अवेलेबल है, ये यहाँ पे आपको मिल जाएगी। अगला जो यूज है वो है गैस्ट्रिक प्रॉब्लम। गैस्ट्रिक प्रॉब्लम एक काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम होता है pregnancy में, तो इसमें भी आपको क्या यूज़ करना चाहिए, तो इस जगह पे आपको पीपीआई का इस्तेमाल करना चाहिए। पीपीआई का मतलब होता है प्रोटोन पंप इनहिबिटर्स। इसमें आपको ओमेप्राजोल आ जाएगा, ओमेप्राजोल का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, पेंटोप्राजोल, इस्मोप्राजोल, लेंसोप्राजोल और रेबेप्राजोल, इन सारे मेडिसिन का आप ईजिली यूज़ कर सकते हैं। ये सारे मेडिसिन जो होते हैं आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाते हैं, जिससे आपको रिलैक्स मिलता है। इसके आगे अब बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कि स्टमक में पेन जब रहता है उस समय में आपको कौन सी मेडिसिन यूज़ करनी चाहिए। तो जब स्टमक में पेन रहता है तब आपको एंटी स्पाज्मोडिक ग्रुप की मेडिसिन का इस्तेमाल करना है। तो ये जो एंटी स्पाज्मोडिक ग्रुप में जो मेडिसिन आती है वो आपको यहाँ पे इस्तेमाल करना है ड्रोटिविन। ड्रोटिविन का यहाँ पे इस्तेमाल करना है, जो कि आपको ड्रोटिन के नाम से ईजिली मार्केट में अवेलेबल है, मिल जाएगा। अब आगे हम देख लेते हैं जो है वोमिटिंग में क्या इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी कॉमन प्रॉब्लम है, जैसे कि आपने देखा होगा कि कोई pregnant women है तो उनको वोमिटिंग की समस्या बनी रहती है, काफ़ी ज़्यादा उनको वोमिटिंग होती है, तब आप यहाँ पे कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस जगह पे आपको एंटी इमेटिक मेडिसिन का इस्तेमाल करना है। तो इस जगह पे आपको डॉक्सिलामाइन, सक्सीनेट, पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड का इस्तेमाल करना है, जो कि आपको डॉक्सीनेट के नाम से ईजिली मार्केट में अवेलेबल है, मिल जाएगा। आगे अब यहाँ पे ब्लड प्रेशर में भी काफ़ी फ्लक्चुएशन देखने को मिलता है, कई बार ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है pregnant women को, तो उस जगह पे कौन सी मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है, तो उस जगह पे आपको एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग का इस्तेमाल करना है। तो इसमें जैसे आपको आ जाएगा निफेडिपिन का इस्तेमाल यहाँ पे कर सकते हैं, इसके अलावा लेबेटालोल के आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे अब देख लेते हैं कंस्टिपेशन का भी प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा होता है, तो यहाँ पे भी जैसे कि कंस्टिपेशन का प्रॉब्लम होने में एक मेन कॉज होता है प्रोटीन का इंटेक। अगर प्रोटीन काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में लिया जाता है तो वहाँ पे कंस्टिपेशन का प्रॉब्लम हो जाता है, और pregnancy में कंस्टिपेशन की समस्या बनी रहती है, तो उस समय पर आपको लेक्सेटिव्स का इस्तेमाल करना है। जिस लेक्सेटिव में आपको लेक्टुलोज के सॉल्यूशन आते हैं उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा इसबगोल का भी जो आता है उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं, उसको भी आप ले सकते हैं। यहाँ पे लेक्टुलोज जो है वो आपको डूफालेक के नाम से इजीली अवेलेबल है, मार्केट में मिल जाएगा। कॉन्स्टिपेशन की अगर समस्या होती है तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं और इसको नाइट में इस्तेमाल करना चाहिए। अगला यूज़ है वो है एलर्जी। अगर किसी वजह से कोई एलर्जी हो जा रहा है या अगर आपको मान लीजिए कि खांसी हो जा रही है, जुकाम हो जा रही है या इंसेक्ट बाइट की वजह से भी अगर एलर्जी हो जा रही है तो उस समय पे आपको एंटी हिस्टामिनिक मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। एंटी हिस्टामिनिक मेडिसिन में आपको लोरेटिडिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, लिवोसेट्रिजिन टैबलेट जो आती है उसके भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, डाइफेनहाइड्रामिन हाइड्रोक्लोराइड की भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सारे मेडिसिन जो हैं आपको यहाँ पे एलर्जी में इस्तेमाल करना होता है, इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इन मेडिसिन के अलावा भी काफ़ी बहुत सारे मेडिसिन है जिनका इस्तेमाल pregnancy में किया जाता है, लेकिन इस वीडियो में मैंने आपको सिर्फ इतना ही बताया है। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी ऑन कर लें ताकि आने वाले हर एक वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।